विद्यार्थियों, नमस्कार। आज हम अजमेर विश्वविद्यालय के परीक्षा का 2018 का प्रश्न पत्र मैं आप लोगों को बता रही हूँ। यह इतिहास विषय का एमए प्रीवियस का चौथा पेपर है। इसका नाम है historical application in tourism with special reference to Rajasthan. प्रश्न पत्र किस प्रकार का आया वह हम देखेंगे। इसी सीरीज में हम विभिन्न विश्वविद्यालयों में जो ये प्रश्न पत्र चलता है उनका भी अध्ययन करेंगे। तो ये देखिए, अभी परीक्षा का पैटर्न तय नहीं हुआ है, कितने प्रतिशत सिलेबस आएगा ये भी तय नहीं हुआ है। अतः मैं आपको पूरा सिलेबस पढ़ा चुकी हूँ और पूरे सिलेबस में तीन प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। भाग ए में दस प्रश्न होते हैं, सभी दस प्रश्न करने अनिवार्य होते हैं और प्रत्येक प्रश्न का उत्तर बीस शब्दों में मैक्सिमम दिया जाता है और यह एक अंक का एक प्रश्न होता है, यानी दस प्रश्न दस अंक के होते हैं। भाग ब में पाँच प्रश्न होते हैं और प्रत्येक प्रश्न का उत्तर पचास शब्दों के लगभग करना होता है और सभी प्रश्नों के अंक समान होते हैं। इन पाँच प्रश्नों में जो है वो चॉइस होती है। प्रत्येक प्रश्न में दो प्रश्न होते हैं, इनमें से एक प्रश्न करना होता है और प्रत्येक प्रश्न दस अंक का होता है, यानी कुल पचास अंक के ये पांच प्रश्न अपने को सॉल्व करने होते हैं। भाग स में दो प्रश्न करने होते हैं, तीन या चार प्रश्न पूछे जाते हैं और प्रत्येक प्रश्न का उत्तर 400 शब्दों के लगभग देना होता है और सभी प्रश्नों के अंक समान होते हैं, यानी कि 20 नंबर का एक प्रश्न होता है, 40 नंबर के दो प्रश्न होते हैं। इस प्रकार 10, 50 और 40 ये तीनों भागों के अंक मिलाकर 100 अंक होते हैं। और अब हम ये देखेंगे कि महर्षि दयानंद सरस्वती विश्वविद्यालय में 2018 में किस प्रकार का प्रश्न पूछा गया था। भाग ए में 10 प्रश्न थे। पहला प्रश्न था, राजस्थान में पर्यटन विभाग की स्थापना कब हुई? दूसरा प्रश्न है, किन्हीं दो लोक नाट्यों का नाम बताइए। तीसरा प्रश्न था, किन्हीं दो जल दुर्गों का नाम बताइए। चौथा प्रश्न था, फड़ चित्र शैली के दो चित्रकारों का नाम बताइए। पांचवा प्रश्न था, राजस्थान के किन्हीं चार प्रसिद्ध मेलों के नाम लिखिए। छठा प्रश्न था, ऊंट चर्म कला का अर्थ बताइए।
सातवां प्रश्न था, पुष्कर मेला कब और कहाँ पर होता है? आठवां प्रश्न है, कब और किसने देलवाड़ा मंदिर की स्थापना की? नौवां प्रश्न है, सांगानेर क्यों प्रसिद्ध है? और दसवां प्रश्न है, बनी ठणी क्या है? इस प्रकार से देखिए, यह भाग जो अनिवार्य है, इसमें दस प्रश्न हैं और दस के दस प्रश्न विद्यार्थियों आपको करने हैं और लगभग बीस शब्दों में इसका उत्तर देना है। अब हम भाग बैक करेंगे, ये भी अनिवार्य है। पहला प्रश्न है इसमें ग्यारहवां प्रश्न, पर्यटन का अर्थ बताइए अथवा इसी का दूसरा, इन दो प्रश्नों में से एक प्रश्न करना है। दूसरा प्रश्न है, राजस्थान की हवेलियों की प्रमुख विशेषता बताइए। बारहवां प्रश्न है, कालीबंगा के महत्व का विवेचन कीजिए अथवा हल्दी घाटी के महत्व को बताइए। तेरहवां प्रश्न है, आभानेरी पर एक लेख लिखिए, इसका अथवा है राजस्थान में पत्थर शिल्प कला का वर्णन कीजिए। चौदहवां प्रश्न है, ब्लू पॉटरी क्या है अथवा बंधेज कला पर टिप्पणी लिखिए। और पंद्रहवां और इस भाग का अंतिम प्रश्न है, मोलेला कला पर टिप्पणी लिखिए अथवा शिव कला पर टिप्पणी लिखिए। इस प्रकार ये दस प्रश्न हैं। प्रत्येक प्रश्न में से एक प्रश्न करना है, यानी कुल पांच प्रश्न आपको करने हैं। भाग से पर्यटन में इतिहास की अवधारणा की व्याख्या कीजिए। राजस्थान में दुर्ग स्थापत्य पर प्रकाश डालिए। उदयपुर और जैसलमेर के सांस्कृतिक महत्व का वर्णन कीजिए। राजस्थान में मंदिर स्थापत्य कला पर निबंध लिखिए और राजस्थान पर्यटन की दृष्टि से जयपुर और जोधपुर के वस्त्र उद्योग बंधेज कला के महत्व का वर्णन कीजिए। इस प्रकार इसमें से आपको दो प्रश्नों का उत्तर देना है और इनका जो अंक विभाजन है वो दस, पचास और चालीस है। मैं आपसे निवेदन करती हूँ कि आप इन प्रश्नों को सॉल्व कर लीजिए और यदि कहीं आप किसी प्रश्न में आपको संशय हो तो मुझसे आप व्हाट्सएप पर भी पूछ सकते हैं और मेरे व्यक्तिगत नंबर पर भी पूछ सकते हैं। इति नमस्कार।